चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं Veg Lolypop यानी कि veg kabab. बहुत आसान तरीके से इसे घर पर बनाया जा सकता है, रेस्टोरेंट से कहीं गुना अच्छा और टेस्टी। ये खाने में टेस्टी तो है ही, साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो इसे बनाने के लिए ना ही ज़्यादा आपको सामान लगेगा और ना ही मेहनत। इसे इतना टेस्टी बनाएंगे कि आप रेस्टोरेंट के कबाब यानी कि लॉलीपॉप भूल जाएंगे। तो मैं हूं रीना बिरादार और आप देख रहे हो Ghar ka khana, और घर के खाने में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। तो चलिए रेसिपी को शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पांच इस टाइप के आलू लिए हैं और इसे बॉईल कर लिया है। अब इसे हमें पील कर लेना है, यानी कि इसके कवर हटा देने हैं। तो आराम से ये निकल जाएंगे। इस तरह से मैंने पूरे कवर सारे आलू के निकाल दिए हैं। अब इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में। बड़े साइज़ का बाउल लेना है। यहाँ पे हमें अच्छे से स्मैश करना है, इसलिए मिक्सिंग बाउल थोड़ा सा बड़ा ले। तो यहाँ पे बाउल मैंने ले लिया है, सारे आलू के मैंने कवर्स हटा दिए हैं, इसे डाल दिया है इस बाउल में। अब हम इसे अच्छे से स्मैश कर लेते हैं। तो स्मैश करने के टाइम में थोड़ा सा ध्यान रखें, इसमें बिल्कुल भी गुठली ना बचे। इस तरह से अच्छे से इसे स्मैश करें। बहुत आसान तरीके से ये स्मैश हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छे से मैंने स्मैश कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं सबसे पहले स्मैशर को। इसके बाद में इसमें कुछ चीज़ें हम ऐड करते हैं। तो हाथों की मदद से अब थोड़ा सा चेक कर लेते हैं क्या इसमें कुछ गुठली बची है, तो बिल्कुल भी नहीं। तो अब हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करते हैं। सबसे पहले डाल देते हैं प्याज, एकदम बारीक कट करके सारी चीज़ें हमें इसमें डाल देनी है। तो यहाँ पे बारीक कटा प्याज मीडियम साइज़ का मैंने यूज़ किया है। एक मीडियम साइज़ का गाजर कद्दूकस करके इसमें डाल दिया है। अब डाल देते हैं एक शिमला मिर्च, इसे भी मैंने बहुत ही ज़्यादा बारीक कट कर लिया है। अब इसके बाद में हम कुछ मसाले डाल देते हैं। बहुत सिंपल तरीका है। यहाँ पे मैंने चिली फ्लेक्स चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है। आप चाहे तो ग्रीन चिली का भी यूज़ कर सकते हो, उसे भी बारीक कट करके इसमें डाल सकते हो। अब इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा काली मिर्च, आधी टीस्पून काली मिर्च इसमें आराम से जाएगी। अब इसके बाद में टेस्ट के अनुसार नमक, जितना आपको नमक चाहिए उतना आप नमक इसमें डाल सकते हो। इसके बाद में अब हमें इसमें डाल देना है ब्रेड क्रम्स, लेकिन ब्रेड क्रम्स मेरे पास रेडी नहीं है, इसलिए मैंने फ्रेश ब्रेड को मिक्सी के जार में डालकर इसके क्रम्स बना लिए हैं और इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास में ब्रेड क्रम्स पहले से ही अवेलेबल है तो वो भी आप इसमें डाल सकते हो। चाहे अगर आपके आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो इस तरह से आप इसे मिक्सी में पीसकर इसमें डाल सकते हो। तो इसमें और भी लग सकते हैं। तो पहले मैंने चार ब्रेड के इसमें ब्रेड क्रम्स डाल दिए हैं। जितना इसमें आएगा उतना ब्रेड क्रम्स आप डाल सकते हो। तो इसे अच्छे से करें मिक्स। बहुत अच्छे से इसका डो बनना चाहिए, ना ही पतला ना ही एकदम गाढ़ा। तो और भी थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स मुझे इसमें कम लग रहा था, इसलिए मैंने इसमें डाल दिया है। थोड़ा थोड़ा करके डालें तो अपने आप पता चल जाएगा कितना डालना है। तो यहाँ पे मैंने इसका डो बना लिया है। तो मैं आपको दिखा दूँ किस तरह से यहाँ पे हमें डो बनाना है। देखिए इस तरह से, ना ही ये ज़्यादा कड़क है और ना ही एकदम नरम। तो ये हमारा डो बनके एकदम रेडी है। अब हमें बनानी है इसकी सिलरी। तो इसकी सिलरी बनाने के लिए मैंने वन थर्ड कप लिया है मैदा और वन थर्ड कप लिया है कॉर्नफ्लोर। अब हम इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार नमक। इसके टेस्ट के अनुसार नमक, जितना ये आटा है उतना ही नमक डालें, इससे ज़्यादा ना डालें। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसकी सिलरी बना लेते हैं। तो यहाँ एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी, बिल्कुल भी इसमें गुठली ना बचे, इसका ध्यान ज़रूर रखें। अब चलते हैं kabab बनाने के लिए। चाहे तो आप इस तरह से राउंड शेप में भी इसे बना सकते हो, हार्ट शेप में बना सकते हो, इस तरह से स्टिक के ऊपर लगा कर भी बना सकते हो। अगर स्टिक के ऊपर लगाया जाए तो इसे बोला जाता है लॉलीपॉप। ये Veg Lolypop मैंने बनाया है, आप इसे kabab भी बोल सकते हो, चाहे तो Veg Lolypop भी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी ये रेसिपी बनके रेडी हो जाती है। इस तरह से आइसक्रीम की स्टिक ले और इसे इस तरह से अच्छे से राउंड शेप में बना के इसे हल्के हाथों से दबाते हुए इसे फिक्स करें। तो मैं आपको दिखा दूं, आप देख सकते हो इस तरह से। अगर एंड का पार्ट अच्छे से चिपक गया ना तो याद रखिएगा बिल्कुल भी आपका ये kabab ख़राब नहीं होगा फ्राई करते समय। इसलिए थोड़ा सा एक दो आपको पहले बार नहीं आएगा, बाद में प्रैक्टिस से ये अपने आप बनाना आ जाएगा। तो इसे अच्छे से स्टिक के ऊपर चिपका दें। इसके बाद में सिलरी लें, ब्रेड क्रम्स ले, तो ब्रेड क्रम्स भी मैंने फ्रेश ही लिए हैं। अब सिलरी को थोड़ा सा हिला देते हैं ताकि नीचे कॉर्नफ्लोर बैठ जाता है, इसलिए हिलाने से ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब हमें इसे डिप करना है सिलरी में और इसके बाद में ब्रेड क्रम्स में। तो सिलरी आप देख सकते हो किस टाइप की मैंने बनाई है। एकदम पतली सिलरी बनानी है, ना ही ज़्यादा गाढ़ी और ना ही ज़्यादा पतली। तो बहुत आसान तरीका है इसे बनाने का। इस तरह से डिप करें दोनों चीज़ों में और इसे रख दें एक एक करके प्लेट में। तो यहाँ पे मैंने ये बना लिया है, अब टेस्ट कर लेते हैं ऑयल। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब एक एक करके हम डाल देते हैं Veg Lolypop. इसमें बहुत आराम से डालिएगा, नहीं तो ये हाथ को ऑयल लग जाएगा। बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है ये ऑयल। गर्म ऑयल में ही इसे डालें तो ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा। जितना ऑयल में आ जाएगा उतना ही डालें और तुरंत ही ना हिलाएं, नहीं तो ये टूटने का डर होता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे इसे फ्राई होने दें एक साइड से। इसके बाद में इसे हल्का हल्का इस तरह से घुमाते जाएं तो ये अपने आप फ्राई होते जाएगा। तो ये एक तरफ से ये थोड़ा सा फ्राई हो चुका है तो इसे पलट लेते हैं इस तरह से। हल्के हाथों से हमें इसे फ्राई करना है। तो दोनों तरफ से बहुत अच्छे से ब्राउन कलर आने तक यानी कि क्रिस्पी होने तक इसे हमें फ्राई करना है। तो मीडियम गैस पे ही इसे फ्राई करें, बहुत अच्छे से ये क्रिस्पी बन जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से ब्राउन कलर आने तक मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये kabab बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। बहुत ही ज़्यादा यम्मी और टेस्टी ये हमारे Veg Lolypop बनके रेडी है। ये kabab बनके रेडी है। आप देख सकते हो इसका कलर, इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। तो इसी तरह से अब दूसरा बैच भी इसी ऑयल में डाल देते हैं। तेल और थोड़ा सा अच्छे से गर्म होने दें, फिर डाल दें। अब ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम डाल देते हैं एक एक करके इसमें लॉलीपॉप। ये दूसरा बैच है। इसी तरह से सारे लॉलीपॉप यहाँ पे हम फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने सारे लॉलीपॉप अच्छे से फ्राई कर लिया है और सर्व भी किया है एक सर्विंग प्लेट में। तो देख लीजिएगा ये कितना टेस्टी और यम्मी है। तो है ना एकदम रेस्टोरेंट से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी रेसिपी। आप इसे एक बार बनाओगे ना तो यकीन मानिएगा रेस्टोरेंट के kabab यानी कि Veg Lolypop खाना आप भूल जाएंगे, इतने टेस्टी ये घर पे ही बनाए जा सकते हैं। इसे आप चटनी के साथ में या तो आप सॉस के साथ में भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। चाहे तो टिफ़िन में भी बच्चों के दे सकते हो। यहाँ पे स्टिक मत लगाइए, बच्चों का अगर देना है तो स्टिक ना लगा के सिंपल सा ही राउंड शेप में बना के उन्हें दे दीजिएगा, बहुत पसंद करेंगे और उनका टिफ़िन भी ये पूरा ख़त्म करके आएंगे। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? है ना एकदम इजी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी। तो बहुत आसान तरीके से मैंने इसे बनाया है, आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।